हेलो स्टूडेंट्स, आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके विश्वसनीय लर्निंग प्लेटफॉर्म Inventors Educare में। मैं हूं आपका मैथ मेंटर राकेश रंजन। पिछले क्लास में हमने रेशनल नंबर के बीच में रेशनल नंबर को दो रेशनल नंबर के बीच में रेशनल नंबर को इंसर्ट करना सीखा था, ठीक है। अब उसकी संख्या कितनी भी हो, आप लोगों को बताया था कि कितनी भी संख्या हो आप उसको कैसे कर सकते हैं, ठीक है ना। तो एक बार उसको रिकॉल करा देते हैं, ठीक है, एक बार उसको रिकॉल करा देते हैं। जैसे मान लीजिए क्वेश्चन आपके पास आ जाए, find six rational number, find six rational number between four and five. Four भी रेशनल नंबर है क्योंकि every integer is a rational number, क्योंकि सभी इंटीजर को हम लोग बाई वन के फॉर्म में लिख सकते हैं। बाई वन मतलब कि four by one, five by one, है ना, ये रेशनल का प्रॉपर्टी ले लेता है। <clears throat> तो इसके बीच में करना था। आपको याद दिला दूं कि एक्स और वाई के बीच में हम लोगों को एक्स और वाई के बीच में फार्मूला आपको बताए थे कि एक्स और वाई दो रेशनल नंबर है, उसके बीच में एन रेशनल नंबर कैसे इंसर्ट करेंगे, ठीक है, जहां एक्स छोटा था और वाई क्या था, बड़ा था, ठीक है। अब देखो भाई, ऐसा है कि फार्मूला क्या था, एक डी निकाले थे, y minus x by n plus one, जहां y क्या है, लार्जर नंबर, x क्या है, स्मॉलर नंबर, n क्या है, नंबर ऑफ नंबर्स, यानी कितने नंबर इंसर्ट करने हैं वो n की वैल्यू है। n किसके बराबर है, कितना नंबर उन दोनों के बीच में इंसर्ट करना है। जैसे मान लो कि यहाँ सिक्स रेशनल नंबर इंसर्ट करना है फोर और फाइव के बीच में, तो n का वैल्यू जो है वो सिक्स के बराबर है, ठीक है। चलो यहां से फोर और फाइव में ग्रेटर कौन है, तो ऑब्वियसली फाइव ग्रेटर है, तो फाइव को क्या लेंगे, y, और x को क्या ले लेंगे, फोर। तो d क्या आ जाएगा यहां से, फाइव माइनस फोर, देखो y minus x by n plus one यानी six plus one, five minus four कितना, वन, सिक्स प्लस वन कितना, सेवन, यानी d की वैल्यू आ गई सेवन। तो आपको याद होगा कि जो पहला नंबर था वो क्या था, x प्लस d, यानी कि four plus one by seven कितना हो जाएगा ये, Twenty nine by seven, है ना? Seven four twenty eight plus one twenty nine by seven. दूसरा नंबर क्या होता? एक्स प्लस टू डी, यानी four plus two by seven, ये कितना आ जाएगा? थर्टी बाई सेवन। तीसरा नंबर कितना आएगा? X plus three D, x plus three D, ठीक है ना, यानी four plus three into one by seven, three into one by seven, that is three by seven. Solve करो भाई, थर्टी वन बाई सेवन। छह नंबर था, चौथा कितना हो जाएगा? X plus four D, x का मतलब four plus four by seven, thirty two by seven. X plus five D, four plus five D मतलब फाइव बाई सेवन, डी का वैल्यू वन बाई सेवन और फाइव डी है तो फाइव उसमें मल्टीप्लाई किया तो क्या आ जाएगा? फाइव बाई सेवन, यानी कि थर्टी थ्री बाई सेवन। और एक्स प्लस सिक्स डी, ये छठा नंबर है, four plus six by seven यानी थर्टी फोर बाई सेवन। करना क्या था आपको? फोर और फाइव के बीच में सिक्स रेशनल नंबर इंसर्ट करना था, तो पहला तो आ गया आपका फोर। फोर के बाद देखिए क्या आया, पहला ट्वेंटी नाइन बाई सेवन, फिर thirty by seven, thirty one by seven, thirty two by seven, thirty three by seven, thirty four by seven और लास्ट कहाँ है, ये फाइव है। अब आप एक चीज देखिए यहाँ से, अगर आप चाहें इसको फोर को, अगर आप फोर को देखें तो आप फोर को लिख सकते हैं क्या, twenty eight by seven, four ही तो है, ट्वेंटी एट बाई सेवन, सबका डिनोमिनेटर सेम कर दिए। ये ट्वेंटी नाइन बाई सेवन, ये thirty by seven, thirty one by seven, thirty two by seven, thirty three by seven, thirty four by seven, और इस फाइव को क्या हम लोग लिख सकते हैं, थर्टी फाइव बाई सेवन। तो देखो ट्वेंटी एट से स्टार्ट हुआ, फिर twenty nine, thirty, thirty one, thirty two, thirty three, thirty four आ गया। तो इस तरह से हम लोग दो रेशनल नंबर के बीच में कितना भी रेशनल नंबर कहे इंसर्ट कर सकते हैं, दो, चार, दस, बारह, बीस, पच्चीस, जितना भी आए, एन नंबर ऑफ रेशनल नंबर हम लोग इंसर्ट कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, यहाँ y क्या है और x क्या है, तो y जिन दो नंबर के बीच में रेशनल नंबर इंसर्ट करना है उसका लार्जर नंबर y है, स्मॉलर नंबर x है, और n क्या है कि उन दोनों के बीच में कितना रेशनल नंबर इंसर्ट करना है। ठीक है, तो ये रिकॉल करा दिया आपको थोड़ा सा कि याद हो जाए। अब बात आती है डेसिमल की। ठीक है, अब बात आती है डेसिमल की, है ना। अब बात करते हैं हम लोग अब डेसिमल में कि डेसिमल को हम लोग कैसे कैसे देखते हैं।